पाख जियंगी भाख ए ना कात आया तो किया ना में ते राख शामर सिंग क्या है तूना वह जो इस समय हर हिंदुस्तानी को करना चाहिए हिंदुस्तानी हिंदुस्तानी तो लोगों की मार काते है गोरो गिलेंगों चपको करते हैं वो महीं क्या होगा तुने हमने सौगंत खाई है कि उन गोरो को यहां से भगा करी रहेंगे गोरो को भगा गाई है ये इंदोस्तानी गोरो को भगाएगा नजरनी जिकार और आँख निकाल का अदेली बरक दुना अज पहले बाद इस जिल में कोई आपे भढ़का है लोग नहते नहीं इंदोस्तानियों का नाम पर कलंक अब तमाश्ता तो देखो पानी तो साफ लगा है आपके घड़े का पनियों पी रहा है जागंगा महिया जर्टे महिया जोन साब अब नेलसन कोई नया जाल बिछाने की तरकीब सूच रहा होगा और इदर बैरिस्टर जॉन लैंग की कोशिशों से रानी लक्षमी भाई आश्वस्त हो गई थी कि समर सिंग और कर्मा याईक हिरासत में सुरक्षित रहेंगे अब कम से कम वो वहाँ शारेरिक रूप से सुरक्षित तो है अब तक हम पता होगा थे दिखे हमारे पास समय कम है उनसे कहिए कि हम शीकर मिलना चाहते हैं महराज हमने आपका संदे सुन तक पहुचा दिया संभवता वो हम किसी की प्रतिक्षा नहीं करते हैं क्या बक्रेयो सीधी बात कहों तो पैसा चाही साहेब पैसा अरे साहेब इतने जल्दी भूल गएका तो ठीक है हमो जाय के रानी लक्षमी बाई को सब कुछ बताए देंगे क्या बताएगा क्या बताएगा यह बताएगे साहेब क्या लची कुछ अरथ lóg यहीएवादी बताएगे कि शहीएगं को जहूड़ताएगा भाराणी तो हमको पचाहेड़ो मको पचाहीडो हम अपते घचच कहना चाहते हैं नहीं जा उसको और मुकद्दमा शुरू बैरिस्टर जॉन लैंग ने अपनी पहस में पूरी तरह साबित कर दिया कि मुल्जिम समर सिंग और कर्मा बेकुसूर और तभी इस्ट इंडिया कमपनी के वकील ब्राउन के ये कहने पर कि समर सिंग ने कैप्टन रॉस की हत्या की रानी लक्ष्मी भाई के साथ साथ बैरिस्टर जॉन लैंग भी हैरत सता रहे गया सक्ष्मी लैनल्हुन लगी लळा को साथ समर भातस Archipa जौए भाई लार नट अली नटी रॉ газ को कॉस्टर जुर्ष निसे कि वब सेक्राब चैज अर्ष्मी लैंग प coldar यिजिव ले अहें चीजे स्धूना इ फ्योन Ugні नहें यहीं फंसी के फंडे पे चड़ेते हुए मैं तिकाऊंगा बढ़ियो इसे 47 डिसंबर 1842 को 86 के राजजा अधिकारी होने के हैसियत से लंडन के कोर्ट आफ डिरेक्टर्स ने करनल स्लीमन के द्वारा हमें दिये दे हमारी प्रजाग को आपके अधिकारी कैसे दंडित कर सकते हैं समर सिंग और कर्मा को शडियंतर के तहत फसाये गया है उन्हें शीग मुक्त किया जाए